हाई दोस्तो मैं हूँ आशिश और आप लोग देख रहे हैं MEDLAB चैनल आज का जो वीडियो है दोस्तो ये नियूस्पीन पाउडर की बारे में इस नियूस्पीन पाउडर का यूस किस-किस परपस में कर सकते ज़िसके कप कैसे इसको इस्तना करना चाहिए और इसका इस्तोमाल दिन में कितना बढ़ काना चाहिए उसकी बारे में दोस्तों फूरी फूरी जांकरी मिल जाएगी अगर आप लोग मेरे मैडलेप चैनल में फस्ट आमाए तो प्लिस एक बार सब्सक्राइब कर लेजिए और साथ-साथ भगलवाले घंटे को भी एक बार प्रेस्ट कर लेजिए आए दोस्तों शुरू करते आज की वीडियो अब लोग देखे हैं न्यूस्पीन यह पाउडर फ़र्म में है एक एंटिवाइटिक पाउडर है यह 10 गिराम मिलता है एक पॉट में दोस्तों और यह जो न्यूस्पीन पाउडर है यह गलाख्स कम्पनी का एक बेस्ट प्रड़्ट है तो यह दोस्तों यह मार्केट में बह तो आप आपने इसकिन की कोई भी पॉब्लम हो इसकिन में काड़ जाने के बाद दोस्तों पाने निकलना और बेक्टरियल इंफेक्शन हो जाना इसकिन में तो उस सब आधी पॉब्लम के लिए दोस्तों आप इस न्यूस्पीन पाउडर को इस्तमाल कर सकते अपनी कटा हुआ जला हुआ उस इंफेक्शन इरिया में दोस्तों आप इसका इस्तमाल कर सकते जबी क्या होता है कि किसी भी टाइप की भी सरजरी करने के बाद जो आपकी बोडी में घा या जखम रहेता है तो जल से जल दोस्तों से इकरने के लिए तो आप नियूस्पीन पाउडर का इस्त मिलता है नियूस्त और इसमें जो बैक्तिरल जीन्स तो इसमें दोस्तों ये आपकी खा के लिए या आपकी बोडी में जो तुशा में जो इन्फेक्शन होता है तो कर जाने के बाद उसके लिए दोस्तों एक दौ Hack एक्सटलेंट है इसका वार्स एक्सिलन्ट है इसका सर्जार के लिए आप इस new spring powder का से इस्तमाल कर सकते दोस्तो दोसे की इस किया चाहिए,' उसके बारे में एक बार गौर कर लिए इस्तमाल एकदम आसन्द से दोस्तो आप कर सकते जला हूआ कटा हुआ अरिया में दोस्तों इस powder को खो देना है लगाना है दिन जिन में 2-3 बार इस न्यूजटूब पाउडर को को जला हुआ जगे में दोस्तोई आपको इसको कर लगाएगा दिन में 2-3 ते लिए आप पर्णा इता प्रणाwoman जखें रहता है तोarlan का इसको प्मद कर सकते आसानी से इस न्यूजब्र पाउडर करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेना दिरूरी है डॉक्टर से एक बार सलाह कर लेजिए उसके बाद ही दोस्तों आप अपने कटे हुए जले हुए या इंफेक्शन बेक्टरियल इंफेक्शन की तुचा में है दोस्तों उस एरिया में आप इसको और सनी से इसनमल कर सकते हैं जो सकता है तो यह टिन कि इसको इस्तिव नव्यग में आप इसको इसका इस वीडियो को अगर आप लोग अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर लेजी और साथ-सथ भगल वाल घंडे को भी एक बार प्रष कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक एंट शेयर करना मत भूलेगा टैंक्यू वाटिन इस वीडियो